नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का Times of Light YouTube channel पर। दोस्तों, आज वैकेंसी के बारे में आपको मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। ये वैकेंसी जो है National Highway Authority of India की तरफ से वैकेंसी निकली हुई है, उसके बारे में आपको मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है डिग्री होनी चाहिए civil engineering में। इसमें टोटल पोस्ट जो है फिफ्टी पोस्ट रहने वाली है और पोस्ट जो है डिप्टी मैनेजर टेक्निकल की पोस्ट रहने वाली है। इसमें जो आपका सिलेक्शन जो है एग्ज़ाम नहीं होगा और ना ही इंटरव्यू रहने वाला है। इसमें बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट की जो मैंने नोट कर लिया है इस वैकेंसी के, जो मैं आपको बताने वाला हूं, ताकि आप जो वैकेंसी के पूरे कंप्लीट प्रोसेस को आसानी से समझ सके और आपका समय भी बच सके। अगर आप जो वैकेंसी के ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मैंने टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया है, आप चाहे तो ज़रूर पढ़ सकते हैं। दोस्तों, बात करें इस वैकेंसी के इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो ये वैकेंसी जो है National Highway Authority of India NHAI की तरफ से वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें जो पोस्ट जो है डिप्टी मैनेजर टेक्निकल की पोस्ट रहेगी। टोटल जो है फिफ्टी पोस्ट रहने वाली है। फॉर्म को जो आपको ऑनलाइन मीडियम में अप्लाई करना होगा, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आपका सिलेक्शन जो ना ही एग्ज़ाम होगा और ना ही इंटरव्यू। इसमें जो आपका सिलेक्शन जो है मेरिट के बेस पर रहने वाला है। इसमें जो फाइनल मेरिट जो है रिटन टेस्ट और personality test in engineering service examination civil 2022 जो कंडक्ट कराया था यूपीएससी के द्वारा, उसके मेरिट के बेस पर रहने वाला है। इसमें बात करें सैलरी की, तो सैलरी जो है पे बैंड जो है फिफ्टीन थाउजेंड से लेके थर्टी नाइन थाउजेंड रहेगी और जो ग्रेड पे जो है फाइव थाउजेंड रहने वाला है और साथ में आपको सेंट्रल डीए भी दिया जाएगा। इसमें बात करें अप्लाई करने की एज लिमिट जो है थर्टी ईयर से अधिक नहीं होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए और अप्लाई करने की फ़ीस भी नहीं ली जाएगी आपसे। अब बात करें दोस्तों इसमें अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो आपके पास जो डिग्री होनी चाहिए केवल civil engineering में अप्लाई करने के लिए। इस फॉर्म को अप्लाई करने की डेट जो है आखिरी डेट जो रहेगी तीस जून तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को अप्लाई करने की इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W N H A I dot G O V dot in पर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो उसमें जो कंप्लीट प्रोसेस दिया गया है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट मांगा गया है और अन्य जानकारी भी दी गई है। आप ज़रूर ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पढ़िएगा। मैंने टेलीग्राम पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपलोड कर रखा है और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करके आप ज़रूर पढ़िएगा। तो दोस्तों, आपको जॉब की इन्फॉर्मेशन डेली मिलती रहे तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन जल्दी पहुंच सके और वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वैकेंसी में। Thank you.